नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आज हम शुरू करने जा रहे हैं करेज टू बी Disliked का मेरे ख्याल से सातवां chapter, people always choose not to change. तो ये बड़ा बेहतरीन चैप्टर है और पिछले से ये कनेक्ट होगा तो थोड़ा सा हम पिछला रिवाइज कर लेते हैं। जैसे पिछले चैप्टर में गुड और इवल की बात हो रही थी, तो गुड का जैसे मतलब होता है नॉर्मल भाषा में जो सही होता है, है ना, you are a good man, like तुम एक अच्छे आदमी हो। गुड मतलब अच्छा, इवल मतलब बुरा। ये हमारी वर्ल्ड के लेवल पे एक कॉमन जो है उसकी व्याख्यान है शब्दों की, गुड और इवल की। और पर अगर हम ग्रीक वर्ड गुड का मतलब जाने तो उसका कोई मोरल मीनिंग नहीं है। गुड का मतलब है बेनिफिशियल, जो कोई चीज़ बेनिफिशियल है, और इवल का मतलब है नॉट बेनिफिशियल, जो कोई चीज़ बेनिफिशियल नहीं है। तो अगर पर्सनल लेवल पे देखें तो कोई बंदा गुड और इवल का इस्तेमाल ऐसे कर सकता है कि हाँ मैंने कुछ गुड किया जो मेरे लिए बेनिफिशियल था और मैंने कुछ इवल किया जो मेरे लिए बेनिफिशियल नहीं था। तो उसका अच्छाई और बुराई से कोई लेना देना नहीं है इस सेंस में। और अगर हम बात करें उस एग्ज़ाम्पल की जिसमें एक बंदे ने किसी से पैसे लेने थे और वो बंदा पैसे लेन देन में उनका झगड़ा हो जाता है और उसने वो बंदा उसको गोली मार देता है दूसरे बंदे को, तो उस केस में उसने किया इवल, बट अगर वो देखे तो उसके अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस में वो उसके लिए बेनिफिशियल नहीं था क्योंकि वो डिस्टर्ब कर रहा था उसको, उसने सीधा ही काम निपटा दिया। तो खैर ये इवल गुड इवल का हमारा आर्गूमेंट था। उसके बाद आ, जो फिलोसफर एक पॉइंट उठाता है कि जो तुमने अनहैप्पी होना है वो खुद चूज़ किया है। तो इस बात से यूथ जो है बड़ा भड़क जाता है कि भाई मैंने अनहैप्पी लाइफ चूज़ की है क्योंकि ये मेरे लिए सही है। कितना बेकार आर्गूमेंट है। क्या तुम इस लेवल तक चले जाओगे मेरे को रिडिक्यूल करने में? उसे लगता है कि ये ज़ाती दुश्मनी पे उतर आया है कोई कि भाई ऐसा क्यों कह रहा है ये, कि मैंने ऐसा क्या गलत किया है। तो मैं इसका आर्गूमेंट को तोड़ के ही रहूँगा, जो मर्जी हो जाए मैं इसकी जो थ्योरीज हैं उनको निस्तो नाबूद कर दूँगा। तो चलिए आज हम बढ़ते हैं अगले चैप्टर की तरफ, people always choose not to change.
यानी लोग हमेशा चूज़ करते हैं ना बदलने के लिए। तो फिलोसफर यहाँ पे बोलता है कि बैठ जाओ भाई। आ, ये बड़ी नॉर्मल बात हमें दिख रही है कि हमारे जो विचार है वो क्लैश कर रहे हैं। तो मैं तुम्हें एक सिंपल एक्सप्लेनेशन देता हूँ जिससे हम जिसमें हम ये समझेंगे कि एडलेरियन साइकोलॉजी में लोगों को या ह्यूमन को कैसे समझा जाता है। तो यूथ बोलता है प्लीज़ बी ब्रीफ यानी संक्षेप में बताएँ, संक्षेप में बताएँ। तो फिलोसफर आगे बोलता है कि तुमने पहले कहा कि किसी की पर्सनैलिटी चेंज नहीं की जा सकती, बट एडलेरियन साइकोलॉजी में पर्सनैलिटी को लाइफस्टाइल से बताया जाता है। तो यूथ बोलता है लाइफस्टाइल। तो फिलोसफर आगे बोलता है कि लाइफस्टाइल टेंडेंसी है थॉट की और एक्शन इन लाइफ की। ठीक है कि आपकी थॉट कैसी है या आपका एक्शन कैसा है लाइफ में, ये आपका लाइफस्टाइल बताता है। तो यूथ आगे बोलता है tendency of thought and action, कि विचारों और एक्शन की टेंडेंसी। तो फिलोसफर आगे बोलता है हाँ, कोई कैसे दुनिया को देखता है और कोई कैसे खुद को देखता है। लाइफस्टाइल को तुम सोचो, आ, एक कन, एक कंसेप्ट है जो चीज़ों को आपस में जोड़ने को। Think of lifestyle as a concept bringing together these way of finding meaning, यानी जो मीनिंग हम फाइंड कर रहे हैं लाइफस्टाइल को ऐसे सोचो कि वो उन चीज़ों को आपस में जोड़ रहा है। इन ए नैरो सेंस, एक और तरीके से लाइफस्टाइल जो है वो किसी की पर्सनैलिटी भी डिफाइन कर सकता है। और अगर ब्रॉडली हम देखें तो ये पूरे वर्ल्ड, उस उस आदमी के पूरे वर्ल्ड व्यू को संजोए रखता है और उसकी जो आउटलुक है लाइफ की तरफ कि वो कैसे देखता है ज़िंदगी को, इसको भी बताता है। तो यूथ बोलता है कि a person's view of the world, यानी एक बंदे की देख, कैसे वो देखता है संसार को, क्वेश्चन करता है। तो फिलोसफर आगे बोलता है कि देखो आ, कोई है मान लो कि जो हमेशा अपने बारे में चिंता करता है और बोलता है कि मैं पेसिमिस्ट हूँ, यानी निराशावादी हूँ। तो हम वो इसको इस तरीके से कह सकता है कि मेरे पास मेरा जो नज़रिया है देखने का संसार को, वो निराशावादी है। तो आप इस इशू को पर्सनैलिटी से नहीं जोड़ के बट वर्ल्ड को कैसे कोई देखता है उससे जोड़ सकते हैं। तो इससे हमें समझ आता है कि जो पर्सनैलिटी है उसको ऐसे जोड़ दिया गया है जैसे उसको चेंज नहीं किया जा सकता। पर अगर हम व्यू ऑफ द वर्ल्ड की बात करें कि समाज या संसार को कैसे देखा जा सकता है, इस चीज़ को ज़रूर बदला जा सकता है।
तो यूथ आगे बोलता है हम्म ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है। जब आप लाइफस्टाइल की बात कर रहे हो, क्या आप, आपका मतलब है ए वे ऑफ लिविंग, यानी कैसे जीना चाहिए या कैसे जिया जाता है? तो फिलोसफर बोलता है हाँ, आप इस तरह से भी रख सकते हो। और थोड़ा सा एक्यूरेट होने के लिए लाइफस्टाइल है कि कैसे एक बन, कैसे किसी की ज़िंदगी होनी चाहिए, कैसे एक बंदे की ज़िंदगी होनी चाहिए। तो तुम सोच सकते हो कि जो पर्सनैलिटी है, पर्सनैलिटी एक ऐसी चीज़ है जो अपने आप डेवलप हुई है तुम्हारे अंदर और उसका तुम्हारे विल से, तुम्हारी इच्छा से कोई कनेक्शन नहीं है। पर एडलेरियन साइकोलॉजी में लाइफस्टाइल वो थॉट है जो तुम खुद के लिए चुनते हो। ये बिल्कुल अलग है जैसे तुम कह रहे थे, जैसे यूथ कह रहा था कि भाई पर्सनैलिटी तो इनहेरेंट है ना, जैसी बन गई वैसी बन गई, वो तो मुझे मिली है, मैंने खुद थोड़ी बनाई है वो। बट एडलेरियन साइकोलॉजी इसके विपरीत बोलती है कि लाइफस्टाइल एक ऐसा थॉट है जो तुम खुद अपने लिए चुनते हो। तो यूथ बोलता है खुद अपने लिए चुनते हो? तो you philosopher बोलता है हाँ बिल्कुल। तो यूथ बोलता है कि इसका मतलब मैंने सिर्फ अनहैप्पी या नाखुश रहना ही चूज़ नहीं किया, पर मैं इससे भी आगे जाके अपनी पर्सनैलिटी भी, मैंने जो बेकार पर्सनैलिटी है वो भी चूज़ की है। तो फिलोसफर बोलता है एकदम सही। तो यूथ बोलता है हाँ, अब तुम बहुत ज़्यादा पुश कर रहे हो, फालतू में इसको खींच रहे हो। जब मैं अवेयर हुआ, जब मैं बड़ा हुआ तो मेरे पास ऑलरेडी ये पर्सनैलिटी थी, तो मेरे पास वो स्वतंत्रता नहीं थी कि मैं इसको ना चूज़ कर सकता, मैं इसको कुछ और चूज़ कर सकता। पर क्या ये तुम्हारे लिए भी सेम नहीं है? अपनी पर्सनैलिटी अपनी इच्छा से चूज़ करना, ये ऐसे सुनने में लग रहा है जैसे हम रोबोट्स की बात कर रहे हैं, लोगों की नहीं। तो फिलॉसफी बोल फिलोसफर यहाँ पे बोलता है कि ऑफ कोर्स तुमने जो ये जो पर्सनैलिटी चूज़ की है ये कॉन्शियसली चूज़ नहीं की है। तुम्हारी पहली जो चॉइस है वो अनकॉन्शियस थी, उसके साथ कई एक्सटर्नल फैक्टर्स जुड़ सकते हैं, जैसे कि तुम्हारा रेस, तुम्हारी नागरिकता, कल्चर और तुम्हारा जो वातावरण था घर का वो कैसा था। इन सब का बड़ा सिग्निफिकेंट प्रभाव होता है, बहुत ज़्यादा प्रभाव रहता है तुम्हारी चॉइस पे। फिर भी मैं यही कहूँगा कि तुमने इस चीज़ को चुना है, इस पर्सनैलिटी को चुना है। तो यूथ आगे बोलता है मैं समझ नहीं पा रहा तुम कैसे ये कह रहे हो, तुम क्या कह रहे हो, कैसे मैंने इस चीज़ को चुना है? तो फिलोसफर आगे बोलता है एडलीरियन साइकोलॉजी के हिसाब से ये चीज़ होती है जब जब एक ह्यूमन जो है दस साल के आसपास होता है। तो यूथ बोलता है आर्गुमेंट के लिए कि जब मैं दस साल का था, मैंने एक अनकॉन्शियसली चॉइस की लाइफस्टाइल की अपनी, क्या वो अभी भी मैटर कर रही है? तुम इसको पर्सनालिटी बोल सकते हो या लाइफस्टाइल बोल सकते हो, पर फिर भी मैं जो बनना था वो बन गया, जो मैं हूँ। तो जो चीज़ें हैं वो कभी, वो चेंज नहीं हुई इससे। तो फिलोसफर बोलता है ये सही नहीं है। तुम्हारा लाइफस्टाइल ये नहीं है कि जो तुम तुम नेचुरली जन्मे थे जिसके साथ। तुम्हारा लाइफस्टाइल है जो तुमने खुद अपने लिए चूज़ किया है। अगर तुमने उसको अपने लिए चूज़ किया है तो इसका सीधा सा मतलब है कि आप उसको दोबारा से भी चूज़ कर सकते हैं। तो यूथ आगे बोलता है, अब तुम कह रहे हो कि तुम इसको दोबारा से भी चूज़ कर सकते हो स्टार्टिंग से। तो फिलोसफर बोलता है कि शायद तुम्हें अभी ये अपनी लाइफस्टाइल के बारे में पता नहीं है और तुम्हें जो कंसेप्ट है लाइफस्टाइल का उसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। ऑफ कोर्स कोई भी अपना अपना जन्म नहीं चूज़ कर सकता कि वो किस कंट्री में है, किस ईरा में पैदा हुआ, कौन से उसके माता पिता कैसे होंगे, वो ये सब चूज़ नहीं कर सकता। और इन सब का जो है बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है हमारी अपब्रिंगिंग पे, हमारी पर्सनालिटी पे। तो तुम डिसअपॉइंटमेंट, निराशा ही फे, फील करोगे, फेस करोगे जब तुम दूसरों को दूस, दूसरों को देखोगे और उनकी फीलिंग के बारे में सोचोगे और तुम सोचोगे कि काश मैं इनके जैसे सर्कमस्टांसेस में यानी परिस्थितियों में पैदा होता। पर बात यहाँ पे समाप्त नहीं होती। जो पास्ट है वो इशू नहीं है, प्रेजेंट इशू है। और अब तुमने लाइफस्टाइल के बारे में जाना है तो यहाँ से अब हम क्या कर सकते हैं, अब तुम इसके साथ क्या करोगे ये तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। क्या तुम वही लाइफस्टाइल चूज़ करोगे जो तुम्हारा अब तक था, या फिर तुम नया लाइफस्टाइल चूज़ करने की कोशिश करोगे, ये सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे ऊपर है। तो यूथ आगे बोलता है तो मैं कैसे नया दोबारा से चूज़ करूँ लाइफस्टाइल? तो तुमने मुझे बोला कि तुमने अपना लाइफस्टाइल खुद चुना और अभी आगे बढ़ो और एक और लाइफस्टाइल चुन लो। बट ऐसा कुछ नहीं है कि मैं एकदम से अपने आप को चेंज कर लूँ, ऐसा नहीं हो सकता। तो फिलोसफर बोलता है कि तुम कर सकते हो। लोग जो है वो कभी भी चेंज कर सकते हैं, उससे परिस्थितियों का या उनके एनवायरनमेंट का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तुम चेंज इसलिए नहीं कर पा रहे क्योंकि तुम चेंज करना नहीं चाहते। तुमने ये निश्चय ही नहीं किया है कि तुम चेंज करना चाहते हो। तो यूथ बोलता है, तुम्हारा क्या मतलब है इससे एग्जैक्टली? तो फिलोसफर आगे बोलता है कि जो लोग हैं वो लगातार अपना लाइफस्टाइल जो है सेलेक्ट करते रहते हो, और हम भी इस बातचीत में अपना लाइफस्टाइल सेलेक्ट कर रहे हैं। तुम अपने आप को नाखुश आदमी बताते हो और तुम बोलते हो कि मैं चेंज होना चाहता हूँ अभी इसी वक्त। तुम ये भी क्लेम करते हो कि तुम एक नए सिरे से एक एक नए उसमें जन्म लेना चाहते हो, नए पर्सन की तरह, और इन सब के बावजूद भी तुम चेंज नहीं हो पा रहे। तो इसका मतलब यही है, इसका कारण यही है क्योंकि तुम इसी डायरेक्शन में लगातार एफर्ट कर रहे हो कि तुम अपना लाइफस्टाइल कैसे चेंज ना कर सको। तो यूथ बोलता है कि तुम्हें नहीं लगता कि ये कम्प्लीटली पूरी तरीके से इलॉजिकल है, इसका कोई तर्क नहीं है? मैं चेंज नहीं करना चाहता, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये तो मेरी इकलौती विश है, मेरी चाहत है। मैं कैसे ये डिसीजन ले रहा हूँ कि मैं चेंज नहीं करना चाहता? तो फिलोसफर आगे बोलता है, बेशक यहाँ पे थोड़ी इनकन्वीनियंस है, असुविधा है, लिमिटेशंस हैं, और तुम्हें लगता है कि तुम्हारा जो लाइफस्टाइल है वो सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकल है, इसलिए ये सबसे आसान है कि जैसा वो लाइफस्टाइल है उसको वैसे ही रहने दिया जाए। अगर तुम इसके साथ ही रहोगे तो तुम बेहतर ज़िंदगी को जी पाओगे। तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम्हारा जो एक्सपीरियंस है वो लोगों के साथ जब बात कर रहे हो या कोई इवेंट तुम्हारी लाइफ में होता है उसको तुम बड़े अच्छे से रिस्पॉन्ड कर पाओगे। ये तुम कह सकते हो एक तरह जैसे आप पुरानी कार ड्राइव करते हो जिसको आप जानते हो, वो थोड़ी बहुत ख़राब हो सकती है, बट आपको हर चीज़ का आइडिया है कि कितना चक्का घुमाएंगे तो कितना जाएगी, और उसके इंजन उंजन का, का पूरा पता है। और विपरीत विपरीत दिशा में अगर आप नया लाइफस्टाइल चूज़ करते हो तो आपको नहीं पता कि आपके साथ क्या होने वाला है। आपको नहीं पता कि कल को कुछ इवेंट्स ऐसा अराइज होगा तो उसको कैसे आपने डील करना है, तो बड़ा मुश्किल होगा फ्यूचर में और आपको एंग्जाइटी हो जाएगी।
सो, एक ज़्यादा दर्द भरी और नाखुशी ज़िंदगी आपको लगती है कि जब आप एक नया लाइफस्टाइल चूज़ करने की कोशिश करते हो या सोचते हो। तो सीधी भाषा में बोलो तो लोगों के पास अलग अलग कंप्लेंट्स है चीज़ों के लिए। तो इसलिए ये बड़ा आसान है कि जैसे हम हैं वैसे ही रह जाएँ। तो यू बोल, यूथ बोलता है हाँ बंदा चेंज तो करना चाहता है पर बदलना मुश्किल है। फिलोसफर आगे बोलता है, जब हम अपना लाइफस्टाइल चेंज करना चाहते हैं तो हम बहुत ही ज़्यादा अपना जो साहस है उसको टेस्ट करते हैं। और जब चेंज करते हैं तो बड़ी एंग्जाइटी जनरेट होती है। और ये भी डिसअपॉइंटेड डिसअपॉइंटमेंट वहाँ पे आ जाती है कि एक अटेंडेंट टाइप डिसअपॉइंटमेंट आ जाती है जो हमें कहती है कि चेंज मत हो वो। तो दोनों में से कौन सा चेंज चूज़ करना है ये आपके ऊपर है और आपने दूसरा चूज़ किया है। तो यूथ बोलता है, वेट, रुको, आपने अभी अभी साहस शब्द का ज़िक्र किया। तो फिलोसफर बोलता है, हाँ, जो एडलेरियन साइकोलॉजी है ये करेज की साइकोलॉजी है। जो तुम्हारी नाखुशी है वो तुम्हारे पास्ट पे उसका दोष नहीं दिया जा सकता, ना कि तुम्हारे इन्वायरमेंट पे। पर इसका ये अर्थ भी नहीं है कि तुम कॉम्पिटेंस लैक करते हो, तुम्हारे में वो जज्बा भी है, तुम्हारे में बस वो साहस नहीं है। हम कह सकते हैं कि तुम्हारे पास तुम्हारे पास इस चीज़ की कमी है कि खुश रहने का साहस, खुश रहने का तुम्हारे पास साहस नहीं है। यहाँ पे ये चैप्टर जो है वो ख़त्म होता है। तो इसमें बड़ी अच्छी बातें डिस्कस की गई हैं कि हमारा, इसको हम रिलेट कर सकते हैं किसी बड़ा ही जनरल टॉपिक से, जैसे कंफर्ट जोन का टॉपिक होता है कि लोग अपना कंफर्ट जोन क्यों नहीं चेंज करना चाहते। अब कोई मोटा हो रहा है, कोई पतला हो रहा है, वो चाहता है कि मैं एक स्वस्थ जीवन व्यतीत करूँ। कोई बीमार हो गया, वो चाहता है मैं स्वस्थ जीवन व्यतीत करूँ, पर वो वेट करता रहता है कब तक, जब तक कि वो जो बीमारी है अपना रौद्र रूप नहीं दिखाती, तब तक वो अपने बिस्तर से हिल नहीं पाता। तो वो जो क्यूज़ थे कि भाई अब बीमार है, अब मोटापा बढ़ रहा है, वो भी उसको उठाने के लिए का, काबिल नहीं होते। तो ऐसा क्यों होता है? लोग अपना लाइफस्टाइल चेंज क्यों नहीं कर पाते?
तो बुक के अकॉर्डिंग ये इसलिए होता है क्योंकि नए लाइफस्टाइल में जाने में बड़ी सारी कठिनाइयाँ हैं। तो आपका मन जो है सबकॉन्शियसली सब सोच लेता है फटाफट कि वहाँ जाएँगे तो लोगों से कैसे मिलेंगे, नए लोग होंगे, हमें पता भी नहीं है जो नई नई चीज़ कर रहे हैं वो अच्छे से कर रहे हैं या नहीं करेंगे, लोग मजाक उड़ाएँगे, लोग कहेंगे भाई इसको बड़ा चस्का चढ़ा है एक्सरसाइज करने का, ये वो पता नहीं कई सौ चीज़ें कहेंगे और आपकी लाइफस्टाइल में भी ऑब्वियसली चेंज आएगा। आप वो सोफ़े पे बैठ के आराम से वीडियोस नहीं देख पाएंगे, आप शाम का एक दो घंटे वो स्नैक्स नहीं खा पाएंगे, दोस्तों से हैंग आउट नहीं कर पाएंगे, आपका वक्त कम हो जाएगा क्योंकि आप वो वक्त लगा रहे हैं अपने नए लाइफस्टाइल में। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए एक मुश्किलें खड़ी करती हैं। शुरू में जो लगता है कि मुश्किलें हैं और उससे आप एंग्शियस होते हैं, और उससे बेहतर है कि जैसे लाइफस्टाइल में हम रह रहे हैं उसी में रहें, क्योंकि वो एटलीस्ट हमें सुख तो दे रहा है ना, सुख दे रहा है, पल भर क्षण भर सुख दे रहा है, और लॉन्ग टर्म में वो अजाब ही बनेगा क्योंकि कई चीज़ें जैसे हेल्थ ख़राब हो गई, मोटापा बढ़ गया, तो वो सारी चीज़ें आपको बॉडी के लेवल पे दुख देने ही वाली हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें रोकती हैं अपना जो लाइफस्टाइल बदलने के लिए। तो कंफर्ट जोन अगर छोड़ना है, मतलब आप में एक इच्छा होनी चाहिए, वही जो बुक कहती है कि एक साहस होना चाहिए। एक साहस नहीं है आपको आप में, आपके अंदर खुश रहने का। ये यूथ को बोला जा रहा है, मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ। तो इस बुक की बात के हिसाब से तो हम में ये ये बेटर वे है पुट करने का। तो हम में करेज नहीं है, हमें साहस नहीं है उस चीज़, हमारे अंदर कॉम्पिटेंस भी है, और हम हमेशा, हमारे लिए आसान है कि किसी पास्ट इंसिडेंट को हम बता दें कि हाँ इसके कारण मैं नहीं कर पा रहा। तो मेन जो रीज़न है जो कोर में हमें जाके मिलता है वो है हमें साहस नहीं है। जो हुआ वो हुआ, उसको हम चेंज नहीं कर सकते, बट हम क्या चेंज कर सकते हैं उस पर हम काम करें, और उस पर काम करने के लिए हमें एक साहस की ज़रूरत है। चलिए आगे बढ़ते हैं, और ये है लास्ट चैप्टर फर्स्ट नाइट का, यानी पार्ट का, part one of book, and इसका नाम है your life is decided here and now. कि तुम्हारी जो ज़िंदगी का फैसला है वो यहीं होता है, आज और अब।
तो यूथ इसमें बोलता है the courage to be happy. हाँ, उसको बढ़िया लगा ये सुनने में। तो फिलोसफर बोलता है क्या तुम्हें और एक्सप्लेनेशन चाहिए इसकी? तो यूथ बोलता है नहीं, रुको, ये कंफ्यूजिंग हो रहा है। तुम पहले कहते हो कि दुनिया सिंपल है और फिर तुम ऐसा लगता है कि ये कॉम्प्लिकेटेड है दुनिया सिर्फ मेरे कारण, क्योंकि मेरा जो सब्जेक्टिव व्यू है इसको कॉम्प्लिकेट बना रहा है। फिर ऐसा लगता है कि ज़िंदगी कॉम्प्लिकेटेड है because मैंने इसको कॉम्प्लिकेट बनाई है, और जिस इसके प्रभाव से जो मेरी ज़िंदगी है वो खुशी से जीने में मुश्किल हो रही है। उसके बाद बोलते हो कि टेलीलॉजी का स्टांस लो, जो कि फ्रायडियन से इटियोलॉजी से अलग है, कि आप कॉजेज़ का सर्च मत करें, कि कारणों की कारणों को मत ढूंढे पास्ट में, और जो ट्रॉमा है उसको डिनाई करें। और फिर तुम बोलते हो कि लोग जो है वो एक्ट करते हैं किसी गोल को अचीव करने के लिए। तो वो किसी गोल को अचीव करने के लिए एक्ट करते हैं, ना कि वो वो ऐसे क्रीचर्स हैं जो किसी पास्ट में जो कुछ इंसिडेंट हुआ है उसके कॉज के कारण ड्राइव करते हैं। यानी जो वो कर रहे हैं वो इस कारण नहीं है कि पास में उनके साथ कुछ हुआ और वो उस, उसके इम्प्लीकेशंस के के कॉरस्पॉन्डिंग वो आगे बढ़ रहे हैं, बल्कि उन्होंने कोई गोल अचीव किया है, गोल सोचा है जिसको अचीव करने के लिए वो एक्ट कर रहे हैं। तो ये बहुत बढ़िया यूथ ने बोला यहाँ पे। अभी तक मोटा मोटा जितना हमने बातें की उसकी मोटी मोटी मेन मेन चीज़ें यहाँ पे उसने सारी समअप कर दी। तो फिलोसफर बोलता है हाँ, यूथ बोलता है इससे आगे जो मेजर चीज़ है टेलियोलॉजी में कि लोग चेंज कर सकते हैं और जो लोग हैं वो हमेशा अपना लाइफस्टाइल चुन सकते हैं। तो फिलोसफर बोलता है सही है। तो यूथ बोलता है इसका मतलब मैं चेंज इसलिए नहीं कर पा रहा क्योंकि मैं लगातार ये डिसीजन दे रहा हूँ अपने आप को नहीं चेंज होना है। यानी वो अपने आप को लगातार बोल रहा है नहीं चेंज होना है, यानी उसके ऊपर ऊपर से उसको लग रहा है कि मैं तो चेंज होना चाहता हूँ भाई, पर अंदरूनी उसका जो मन है वो लगातार ये डिसीजन बना रहा है कि तुमने चेंज नहीं होना है। और फिर आगे यूथ बोलता है कि मेरे पास इतनी करेज नहीं है न्यू लाइफस्टाइल को लेने की।
और दूसरे शब्दों में मेरे पास खुश रहने की करेज जो है वो नहीं है, इसलिए मैं नाखुश हूँ। क्या मैंने ठीक समझा? तो फिलोसफर बोला हाँ। तो यूथ बोलता है, इस केस में मेरा एक सवाल है कि ऐसा क्या मैं करूँ, क्या मैं अपनी लाइफ में चेंज करूँ जो तुमने अभी तक एक्सप्लेन नहीं किया है? तो फिलोसफर बोलता है, तुम सही हो। तो अब हमें ये डिसीजन लेना है कि हम अपना जो वर्तमान जो लाइफस्टाइल है उसको कैसे रोकें। जैसे तुमने पहले कहा कि मैं वाई की तरह बनना चाहता हूँ और मैं खुश रहूँगा। जब तक तुम ऐसे ऐसे जियोगे तुम कभी भी चेंज नहीं हो पाओगे, क्योंकि तुम्हारे पास हमेशा एक बहाना है कि अगर ये होता तो ये होता, अगर ये होता तो ये होता, तो अगर मगर जहाँ पे भी है वो तुम्हें कभी भी चेंज जो है होने नहीं देगा। क्योंकि तुम कह रहे हो if only I could be like Y is an excuse to yourself for not changing. अगर तुम ऐसा कह रहे हो कि मैं अगर वाई की तरह ही होता, तो ये एक्सक्यूज़ ही तुम दे रहे हो नहीं बदलने का। तो आगे यूथ बोलता है एक एक्सक्यूज़ नहीं बदलने का। तो फिलोसफर बोलता है कि मेरा एक युवा दोस्त है जो नॉवलिस्ट बनना चाहता है, जो सपना देखता है कि वो नॉवलिस्ट बनेगा, पर वो कभी भी अपना जो काम है वो पूरा नहीं कर पाया। उसके अकॉर्डिंग उसकी जॉब उसको बहुत बिजी रखती है और इस कारण से वो कभी भी प्रॉपर टाइम नहीं निकाल पाता नॉवेल्स लिखने के लिए, इसलिए वो अपना काम पूरा नहीं कर पा रहा और बाद में अवार्ड्स के लिए भी वो एंटरटेन नहीं हो पा रहा। पर क्या सच में ये एक रियल रीज़न है? नहीं। तो ये इसलिए है क्योंकि वो हमेशा एक पॉसिबिलिटी ओपन रखना चाहता है। I can do it if I try, यानी मैं इसको कर लूँगा, अगर मैं कोशिश करूँगा ना तो मैं कर लूँगा, और इससे वो किसी चीज़ को कमिट भी नहीं करता। तो ये ये बड़ा कॉमन है। मतलब ऐसे आपने अप, अपनी अपने आप में सोचो और देखो कि कितने आपको बंदे मिलेंगे आपकी लाइफ में जो बड़े तीस मार्खा बनते हैं कि भाई मैं तो कुछ भी कर लूँगा अगर मैं कोशिश करूँगा, ठीक है। बट कोई चीज़ तभी होती है जब आप उसको करने बैठते हैं, और जब आप उसको करने बैठते हैं तो आपको धीरे धीरे उस पर कॉन्फिडेंस आता है और आपको उसकी गहराई भी समझ आती है।
तो ये जो प्रोकेस्टिनेशन है, ये जो खुद से भागना है, अगर मगर करना है, I can do it if I try, मतलब ये जो हम अपने आप को एक बहाना दे रहे हैं, तो इसके बारे में यहाँ पे फिलोसफर कह रहा है कि अगर उसने सच में कुछ करना है तो वो इस पॉसिबिलिटी को नहीं रखेगा अपने माइंड में कि मैं अगर करना चाहूँ तो कोशिश, अगर कोशिश करूँ तो हो जाएगा। इससे हम किसी चीज़ पे कमिट नहीं कर पाते। तो मेन उसका रीज़न है कि वो अपने जो काम है उसका क्रिटिसिज्म नहीं सहना चाहता, वो रियलिटी नहीं फेस करना चाहता कि कल को कोई मेरी राइटिंग पढ़ के उसको रिजेक्ट कर दे। वो बस अपनी जो पॉसिबिलिटी की दुनिया है वो उसी में रहना चाहता है। और वहाँ जहाँ पे वो ये कह सके कि अगर उसके पास टाइम होता तो वो कर देता, और अगर उसके पास एक प्रॉपर एनवायरनमेंट होता तो वो लिख देता। And he really does have the talent for it, और उसके पास वो टैलेंट भी है। और आने वाले पाँच और दस साल में वो शायद ये एक्सक्यूज़ करना, एक्सक्यूज़ बनाना शुरू कर दे कि मैं अभी उतना युवा नहीं रहा, उतना एनर्जेटिक नहीं रहा, अभी मेरे पास फैमिली है सोचने के लिए, जिनके बारे में उसका ध्यान ज़्यादा लगना चाहिए उस वक्त। तो यूथ बोलता है कि मैं इन बातों से रिलेट कर पा रहा हूँ कि कैसे वो फील करता होगा। तो फिलोसफर बोलता है उसको क्या करना चाहिए, जस्ट एक अवार्ड में नॉमिनेशन, अवार्ड में अपनी राइटिंग दे देनी चाहिए, और अगर वो रिजेक्ट होता है तो it's okay, क्या बड़ी बात है। अगर वो रिजेक्ट होगा तो उसको एक नया चांस मिलेगा, कुछ सीखने को मिलेगा और वो दोबारा अप्लाई करेगा और उसको कई चीज़ें सीखने को मिलेंगी जैसे मैंने बोला, और वो ग्रो करेगा। और मे बी उसको ये समझ आ जाए कि ये मेरे काम की चीज़ नहीं है तो वो मैं कुछ और करता हूँ। दोनों, दोनों रास्तों में उसके लिए मूव ऑन करने के लिए ऑप्शन होंगे कि चलो यार कुछ और करते हैं अब लाइफ में। तो यही है अपना करंट जो लाइफस्टाइल चेंज करने का तरीका। अगर वो सबमिट ही नहीं करेगा किसी चीज़ को तो वो उसको कैसे समझेगा कि मैंने आगे बढ़ना है, मैंने नया चीज़ करनी है। तो यूथ बोलता है पर ऐसा करने से उसके जो सारे सपने हैं वो शैटर हो जाएंगे, वो बिखर जाएंगे। तो फिलोसफर बोलता है हाँ मैं समझता हूँ, पर ऐसे जो सिंपल टास्क हैं, जो चीज़ें करनी चाहिए, इसको हम पढ़ते हैं इंग्लिश में। Having simple task things that should be done while continually coming up with various various reason why one can't do them sounds like a hard way to live, doesn't it? तो वो कहना चाह रहा है कि अगर हम ये सोचते रहें, ऐसे रीज़न सोचते रहें कि मैं ये क्यों नहीं कर सकता, तो क्या एक आ, मैं ये क्यों नहीं कर सकता कि बजाय हम ऐसे सोचें कि कैसे इसको करना चाहिए। तो मैं ये क्यों नहीं कर सकता, क्या ये हार्ड वे नहीं है ज़िंदगी जीने का? तो मेरे फ्रेंड के केस में, जो कि एक नॉवलिस्ट बनने का सपना रखता है, उसमें क्लियरली आई है या सेल्फ है उसके उसके बीच में जो उसकी लाइफ को कॉम्प्लिकेट कर रही है और इसके कारण वो ज़िंदगी खुशी से नहीं जी पा रहा। तो यूथ बोलता है, परंतु ये बहुत हार्श है, तुम्हारी फिलॉसफी बहुत टफ है। तो फिलोसफर बोलता है, बिल्कुल ये बड़ी स्ट्रांग दवाई है। तो यूथ बोलता है, बिल्कुल बहुत स्ट्रांग दवाई है। तो फिलोसफर बोलता है आगे, परंतु अगर तुम अपना अगर तुम अपना लाइफस्टाइल चेंज कर पाओ, तुम अपनी संसार को और अपने आप को मीनिंग देते हो और इस तरीके से तुम संसार से इंटरेक्ट करते हो और तुम्हारा जो बिहेवियर है वो भी चेंज होने लगता है। तुम इस पॉइंट को मत भूलो, तुम्हें चेंज होना पड़ेगा। तुम जैसे हो तुम्हें अपना लाइफस्टाइल चूज़ करना पड़ेगा। ये थोड़ा मुश्किल हो सकता है पर ये बिल्कुल आसान है। तो यूथ आगे बोलता है, तुम्हारे अकॉर्डिंग कोई ट्रॉमा नहीं होता, एनवायरनमेंट का भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, और ये जो बैगेज है और मेरा जो अनहैप्पीनेस है ये मेरा फॉल्ट है। सो, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं हर चीज़ के लिए क्रिटिसाइज़ किया जा रहा हूँ, जो भी मैंने आज तक की है। तो फिलोसफर बोलता है कि तुम क्रिटिसाइज़ नहीं हो रहे हो, बल्कि एडलर्स की टेलियोलॉजी बोलती है कि जो भी अब तक लाइफ में हुआ है तुम उसका कोई बोझ नहीं रखना चाहिए तुम्हें अपने आप पे, और तुम सिर्फ अभी जी रहे हो, इस वक्त जी रहे हो, और यही वो पल है जो डिटरमाइन करता है तुम्हारी ज़िंदगी को। तो यूथ बोलता है कि मेरी लाइफ जो है वो इस पल में डिटरमाइन हो रही है, क्वेश्चन मार्क। तो फिलोसफर बोलता है हाँ, क्योंकि पास्ट डजेंट एग्जिस्ट, कि पास्ट जो है वो कभी एग्जिस्ट, पास्ट एग्जिस्ट नहीं करता है।
तो यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे फिलोसफर बोलता है कि जो पास्ट है वो कभी पास्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता है। तो हम सोचते हैं कि पास्ट में मेरे साथ ऐसा हुआ और आज हम you know ऐसा फील कर रहे हैं। पर जो बीत चुका है वो बीत चुका है। उसको ना तो हम किसी टाइम मशीन में जाके चेंज कर सकते हैं, बस हम उनसे लेसन्स ले सकते हैं और आगे वो गलतियाँ ना दोहराएँ, ये कर सकते हैं। तो हमें जो लाइफस्टाइल है वो करेज ला के अपने में वो तो चेंज करना ही पड़ेगा। तो यूथ बोलता है आगे कि ऑल राइट, मैं तुम्हारी थ्योरीज से हंड्रेड परसेंट एग्री नहीं करता। इसमें कैसे कई ऐसे पॉइंट हैं जिनसे मैं कन्विंस्ड नहीं हूँ और मैं उनके विपरीत जो है आर्गूमेंट अपने रखूँगा। पर एट द सेम टाइम उसी समय में तुम्हारी जो थ्योरीज है वो आगे बात करने वाली हैं, उनको आगे कंसीडर किया जाना चाहिए। मैं और इन, आ, मैं सच में इंटरेस्टेड हूँ और जानने में एडलेरियन साइकोलॉजी के बारे में, और मुझे लगता है कि आज के लिए तो मैंने बहुत समझ लिया है और मुझे आशा है कि आप बुरा नहीं मानोगे कि अगर अगर मैं ये डिस्कशन अगले वीक कंटिन्यू करूँ। अगर मैं ये ब्रेक यहाँ पे नहीं लेता हूँ तो मुझे लगता है कि मेरा सर फट जाएगा। तो फिलोसफर बोलता है, हाँ मेरे को लगता है कि आपको, तुम्हें टाइम चाहिए थोड़ा कि तुम खुद से चीज़ें सोच पाओ। मैं हमेशा यहाँ हूँ, तुम कभी भी मेरे पास आ सकते हो। मुझे बहुत अच्छा लगा, धन्यवाद, हम दोबारा बात करेंगे। तो यूथ बोलता है, ग्रेट, बस एक आखिरी चीज़ अगर मैं बोल सकूँ, मेरा जो हमारी डिस्कशन थी वो आ, बहुत लंबी थी और कई कई मौके पे ये बहुत ज़्यादा इंटेंस हो गई, और मुझे लगता है कि मैंने कई जगह पे भद्दे तरीके से भी बोला, तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो फिलोसफ़र आगे बोलता है, तुम इसकी चिंता मत करो, तुम्हें प्लेटोस के डायलॉग पढ़ने चाहिए। जिस लैंग्वेज में वो सॉक्रेट्स का डिसाइपल ने बातें किया वो बहुत ही लूज़ है। सो, ऐसा ही मेरे ख्याल से एक डायलॉग जो है होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा जो चैप्टर है वो ख़त्म होता है और इसी के साथ साथ हमारा part one of the book भी ख़त्म होता है। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका सुनने के लिए। तो नई जो पार्ट है वो हम जल्दी ही कवर करेंगे। मैं जस्ट उसका नाम बता देता हूँ, उसका नाम है द सेकेंड नाइट और जो टाइटल है वो है all problems are interpersonal relationship problems. यानी जो सारी प्रॉब्लम्स हैं सारी वो इंटरपर्सनल यानी एक दूसरे के पर्सनल रिलेशनशिप प्रॉब्लम है।
तो इसको हम और जानेंगे नेक्स्ट चैप्टर के लिए। तब तक के लिए take care, bye bye, see ya.